एक कहानी है रघु की। रघु एक फैक्ट्री में काम किया करता था। काम करता था, वो फैक्ट्री भी बंद हो गई। उसकी नौकरी चली गई और वो बेरोजगार हो गया। रघु की मुश्किलें और भी बढ़ गई थी। रघु की पत्नी कुछ सालों पहले ही गुजर गई थी। रघु अपनी दस साल की बेटी निधि के साथ रहता था। हालाँकि रघु ने अपनी नौकरी चले जाने की बात अपनी बेटी निधि को नहीं बताई थी। काम के बहाने रोज सुबह घर से निकल जाया करता था और शाम को वापस आता था।
आप आ गए काम से?
हाँ बेटा, आ तो गया, लेकिन मैं आज भी तेरे लिए पटाखे नहीं ला पाया हूँ। दो दिन बाद दिवाली है और मेरी फैक्ट्री में बोनस मिलने वाला है, तब ले आऊँगा। तो चिंता मत कर, मैं तेरे लिए पटाखे और नया फ्रॉक दोनों ही ले आऊँगा।
ये जानती थी कि उसके बाबा कोई पटाखे और फ्रॉक नहीं लाने वाले हैं, क्योंकि उसकी नौकरी चली गई है और फैक्ट्री में भी उसे कोई बोनस नहीं मिलने वाला था। रघु अपने हालातों से बहुत दुखी था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो अब क्या करे। रघु मजदूरी का काम करके जैसे तैसे दो पैसे कमाकर दो वक्त की रोटी का ही इंतजाम कर पा रहा था। अगली सुबह रघु काम की तलाश में घर से निकल जाता है, लेकिन उसे कहीं पर भी काम नहीं मिलता है। रघु जब बाजार में आकर देखता है तो सभी लोग दिवाली के लिए तैयारियाँ कर रहे थे। कोई कपड़े खरीद रहे थे, पटाखे खरीद रहे थे, मिठाइयाँ खरीद रहे थे, लेकिन रघु के पास पैसे नहीं थे, इसलिए वो खड़ा खड़ा सब कुछ देख रहा था। रघु एक कपड़े की दुकान के पास आकर खड़ा रहता है और वहाँ वो सुंदर सुंदर कपड़े देखता है। वह देखकर दुकान का मालिक कहता है,
ए भाई, कहाँ चले आ रहे हो? तुम्हें क्या लेना है? साहब, वो तो मैं एक कपड़े को देख रहा था, मुझे मेरी बेटी के लिए नए कपड़े खरीदने हैं। कपड़े बहुत ही महंगे हैं और तुम्हें देखकर मुझे नहीं लगता कि तुम इतने महंगे कपड़े खरीद भी पाओगे। चलो, सुबह सुबह यहाँ आ जाते हो, चलो जाओ यहाँ से।
की ऐसी बातें सुनकर रघु को बहुत बुरा लगता है। रघु उदास मन से अपनी घर लौटता है। वो घर आकर बहुत बुरा लग रहा था क्योंकि वो आज भी निधि के लिए पटाखे और नए कपड़े नहीं खरीद ला पाया था। रघु ने सोचा कि अब राशन भी दो दिन का ही बचा है।
बेटी, मेरी तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए मुझे खाना नहीं खाना है, तुम खा लो, मैं सो जाता हूँ।
निधि जानती थी कि खाना दो दिन का ही है, इसलिए उसके पिताजी खाना नहीं खा रहे थे, इस वजह से ही वो भूखे पेट सो रहे हैं। रघु फिर से सुबह काम की तलाश में घर से निकल जाता है। भी रघु के जाने के बाद उसके पास वाले मंदिर में आती है। भगवान के सामने दो हाथ जोड़कर कहती है,
आप क्यों मेरे बाबा की इतनी परीक्षा ले रहे हैं? हमारे जीवन में इतने सारे दुख क्यों हैं? पहले से ही मेरी माँ को आपने छीन लिया है, क्या आप मेरे बाबा को भी छीन लेना चाहते हैं? मेरे बाबा को इतने दुखी क्यों कर रहे हैं? मैं आपसे लाखों रुपए नहीं मांग रही हूँ, बस दो वक्त की रोटी की तो उम्मीद कर सकती हूँ ना। हे भगवान, आप मेहरबानी करके मेरे बाबा को कोई भी काम दिलवा दीजिए, बस यही मैं आपसे मांग रही हूँ और मुझे कुछ भी नहीं चाहिए।
रघु फिर से उसी दुकान के सामने आकर रुक जाता है और कपड़े देखने लगता है। एक हड़बड़ाते हुए दुकान से एक बैग लेकर बाहर निकलता है और रघु के सामने देखे ही बिना वहां से चला जाता है। रघु ने जब आ, आगे जाकर देखा तो हड़बड़ाहटी में उस मालिक से उसका बैग नीचे गिर गया था। रघु जाकर उस बैग को उठाता है तो देखता है उसमें बहुत सारे पैसे थे।
ये क्या, इतने सारे पैसे? इससे तो मैं मेरी बेटी निधि के लिए बहुत सारे पटाखे और नए कपड़े खरीद सकता हूँ। लेकिन मैं किसी और के पैसे मेरे पास ऐसे नहीं रख सकता हूँ। ऐसा करता हूँ, उस मालिक को ढूंढता हूँ और उसे ये बैग लौटा देता हूँ।
सेठ और उसकी पत्नी आंखों में आंसू लेकर हॉस्पिटल के बाहर ही खड़े थे।
आप लोग इस बैग को ही ढूंढ रहे थे ना, इसके लिए ही आप परेशान हैं ना। लीजिए, आपका बैग मैं आपके लिए सही सलामत ले आया हूँ।
नहीं, हम इस पैसों के लिए नहीं रो रहे हैं, हम हमारे बेटे के लिए रो रहे हैं। हमारा बेटा ज़िंदगी और मौत के बीच लड़ रहा है।
बेटे को इस वक्त खून की ज़रूरत है, इसी के इंतज़ाम के लिए ही मैं ये पैसे लेकर निकला था, लेकिन मुझे खून नहीं मिल रहा है। समझ नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूं। कुछ मदद कर सकता हूँ? अगर आपको कोई आपत्ति ना हो तो मेरा खून मैं दे सकता हूँ।
सेठ के बेटे से मिल जाता है और उसे एक नया जीवन मिलता है।
ने मेरे ऊपर बहुत ही बड़ा एहसान किया है। आज तूने मेरे बेटे को एक नया जीवन दिया है, इसके लिए मैं तुझे कोई कीमत नहीं दे सकता हूँ, लेकिन हाँ, इस बैग में जितने भी पैसे हैं वो तुम रख लो। नहीं सेठ जी, इसमें एहसान से कोई बात नहीं है और ये पैसे मैं आपसे नहीं ले सकता हूँ, वो तो मेरा फ़र्ज़ था। अब मैं चलता हूँ।
रात थी। रघु खाली हाथ उदास मन से अपने घर की ओर लौटता है। लेकिन जब रघु ने घर आकर देखा तो वो देखकर दंग ही रह गया। ये क्या, उसका घर नई नई लाइटों और दियों से सजा हुआ था। पहने हुए थे।
मैं ये नए कपड़े और इतनी सारी सजावट किसने की?
बाबा, एक सेठ और उसकी पत्नी आई थी, उसने मुझे ये नए कपड़े और ये सारी सजावट की है।
और उसकी पत्नी भी आ जाते हैं।
सेठ जी, इन सारी चीज़ों की क्या ज़रूरत थी? रघु, आज दिवाली का दिन है और तूने हमारे घर में एक रोशनी जगा दी है, तो फिर हम तेरे घर में अंधेरा क्यों रहने दे सकते हैं? तेरा घर हम क्यों रोशनी से नहीं सजा सकते हैं? और हाँ रघु, एक तेरे लिए और भी खुशी की बात है, अब तू मेरी दुकान पर नौकरी कर सकता है।
रघु और निधि भी बहुत खुश हो जाते हैं।